नमस्कार मैं हूं सुनील बोवी मगत संबाद में आपका स्वागत है हर पहल आपके साथ सारदे की परतीमा की सुन्दरता को मुर्तिकारों के दुवारा इस तरह उतारा जाता है कि पुजा पंडाल में जाते ही लोग कायल हो जाते हैं। मुर्ति की तैयारी की जाती है। लिए दू-टीन साल मुर्ति बनाने के लिए सीखे थे। धीरज ने बताया कि मुर्तियों में विभिन डिजाइनों की मंग बढ़ती जा रही है, लोग इंटरनेट से मुर्ति की तस्वीर निकार कर बनाने का ओर्डर देते हैं, जिसे हम उतारने की पुरी कोशिश करते हैं, लोगों की फरमाईस लगतार बढ़ रहे हैं, मुर्तिकार खास लगन और स्रदा के साथ मुर्ति को बनाने के कार्ज किया करते हैं, मुर्ति के एक एक भाग पर काफी लगन के साथ मिट्टी लगाते हैं, आईए बात करते हैं मुर्तिकार से, वो क्या कहते हैं, उन्होंने यह भी बताया कि हर बार मुर्तियों की मांग बढ़ती जा र पिछले साल 30-35 मुर्तियों को मैंने बनाया था लेकिन इस वर्स 40-50 मुर्तियों के बनाने का अब तक ओडर आ चुका है और आगे भी आने की संभावना नजर आ रही है जितना मुर्ति बनाने मिट्टी लगाने में समय लगता है उसे कम समय मुर्ति को कपड़े अन्य समानों से सजाने में कम नहीं लगता है उसमें भी खासा समय लगता है किस डिजाइन को कहां पर देना है इसको भी काफी सोच समझ कर लगाया जाता है मुर्ति कारों का कहना है कि जितना हम मेहनत करते हैं उतनी हमारी कला के नुसर ग्राहकों के द्वारा पैसा नहीं मिल पाता है फिर भी आर्थी किस्थिती के लाचारी और बेवसी के कारण और अपनी कलाकारी को बनाये रखने के लिए इस काम को करना पड़ता है ग्राहकों में काफी मूल भाव होती है फिर भी अपनी स्रदा भा के साथ मा की परतीमा को हम बनाते हैं कि कहां सीखे थे बनाने के लिए कितना साल नहीं सिखने में लगाते हैं के तो ना मूर्ती बना ले तो परतेक साल यहां तो पॉसर चॉंटी सब्सक्राइब कि इस मूर्ती के कीमत कितना लगवग में है बाईसो रुपई है बाईसो झाल